नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। बिहार में मॉनसून अब विदा होने वाला है, शरद ऋतु आने वाली है। पिछले कई दिनों से बारिश देखने को मिल रही थी। हालांकि मॉनसून जो है वो जुलाई या अगस्त के समय में आती है, लेकिन इस साल मॉनसून सितंबर और अक्टूबर के महीने में देखने को मिल रही थी। लेकिन अब मॉनसून जो है वो विदा होने वाला है और शरद ऋतु आने वाली है। बिहार में मॉनसून की विदाई से पहले बारिश संबंधी गतिविधियां अपने चरम पर हैं। मौसम विभाग ने बुधवार को राज्य भर में वज्रपात के साथ बरसात होने के आसार जताए हैं। सभी जिलों में ठनका का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं गया, नवादा समेत चार जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी हुई है। पूर्वी बिहार और सीमांचल कोसी क्षेत्र में बुधवार को अच्छी बरसात हो सकती है। patna मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य के सभी जिलों में वज्रपात का येलो अलर्ट है। मौसम खराब होने पर कई जगहों पर ठनका गिर सकता है। ऐसे में लोगों को सावधानी बरतते हुए पक्के मकानों की शरण लेनी चाहिए। साथ ही पेड़ या खंभे के नीचे शरण लेने से बचें। वहीं रोहतास, औरंगाबाद, गया और नवादा जिले में भारी बारिश की चेतावनी है। इसके अलावा पूरे राज्य में बारिश होने की पूरी संभावना है। कहीं हल्की तो कहीं मध्यम दर्जे की बरसात हो सकती है। पूर्वी बिहार के कुछ इलाके में बूंदाबांदी होने के आसार हैं। बुधवार के बाद बिहार से मॉनसून की विदाई हो जाएगी। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक अगले 24 घंटे के भीतर राज्य में बारिश संबंधी गतिविधियां कम हो जाएंगी। 15 अक्टूबर से पहले राज्य से मॉनसून विदा हो जाएगा। इसके बाद हवाओं में ठंडक आएगी और रात का तापमान तेजी से गिरेगा। मॉनसून के जाने के बाद ठंड का मौसम शुरू हो जाएगा। तो बिहार में अब मॉनसून विदा ले रहा है और शरद ऋतु आने वाली है। deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।